आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप मैसेज का नोटिफिकेशन बंद हो गया है तो यहाँ पे व्हाट्सएप नोटिफिकेशन को चालू या फिर ऑन कैसे करें। तो इसके लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए। अब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आ जाइए और नीचे आने के बाद आएगा ये नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर, या फिर आएगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नाम से, या फिर आपको मिलेगा आपके फ़ोन में बस ओनली नोटिफिकेशंस के नाम से। तो आपके फ़ोन में इन तीनों में से किसी एक नाम से आएगा। तो इस नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आएगा। उसके बाद आपको मिलेगा ये ऐप नोटिफिकेशन या फिर मैनेज नोटिफिकेशन, तो इस पे आप क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए और नीचे आने के बाद आपको मिलेगा इस तरीके से ये व्हाट्सएप, तो व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा ये शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। तो अगर आपका ये बंद है तो इसके सामने इस बटन पे क्लिक करिए और इसे ऑन करिए। अब इसे ऑन करने के बाद ये जो सारे नीचे नोटिफिकेशन आ रहे हैं, ये सारे नोटिफिकेशन इसी तरीके से चालू करिए। तो ये सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे अब ऑन करने के बाद बैक आ जाइए और बैक आने के बाद अब चेक करिए आपके फ़ोन में व्हाट्सएप के मैसेज का नोटिफिकेशन आ रहा है या फिर व्हाट्सएप का मैसेज का नोटिफिकेशन आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।